बिहार के उप मुख्यमंतिरी तेजस्वी यादव ने खेल गतिविधिया बढ़ाने को लेकर दिये अपने बयान में कहा कि इसके लिए अलग से खेल विभाग बनाए है बिहार सरकार हर शेत्र में काम कर रही है बिहार के लोग प्रतिभाशाली है जिने खेलने का मौका मिल रहा है मौका है कि बिहार जो है इन सारी चीजों को अच्छे से और्गनाईज कर पाए और सब लोग लगे हुए हैं और लगतार जो है हम लोगों की कोशिश है कि बिहार में खेल गूद जो है उसको हम लोग आगे बढ़ा है और आप सब लोग देख रहे होंगे कि कई अलग अलग राज्यू की टीमें आई है और खास तोर पर ये टॉर्णमेंट जो होता था वो भाहर हुआ करता था बिहार में नहीं है और ये आईपेसी टॉर्णमेंट वगएर ये हम लोग खुद जो है खेल चुके हैं पहले पबिक स्कूल इंटर कॉम्पेटिशन वगएरा ये सब होता था करें में काफी अच्छा माहौल रहता है और स्कूल के टाइम से ही टैलेंट को एक मौका मिलता है प्लाटव कि बच्छों को को लोगों के साथ लापाए बिऴरनिज़े आगी का क्रिकेट के लिए बच्छों की लिए काफी शूरियतर रहती है लोगों के नजर गारे कि अब बिहार में जो हैं महाऊन बढ़ रहा है काफी अच्छा लगा के लिए पहले कि पहले जो अलग करके लिए इसी वजह से ताकि हम स्पोर्ट्स को जो है अच्छे से सारी चीजें जो हैं देखें बिहार के लोग इतने टालिंटेड है उन लोगों को मौका मिल रहा है या देज भर के हर तीमों से खेलने का चाहिए वो स्कूल लेवल पे हो या रजी टॉफी लेवल पे हो और जल्दी विश्वास रखिए बिहार की जंदा को इतना हम जरूर कहेंगे कि आने वाले दिनों में जब स्टेडियम का निर्मान हो जाएगा कि अभी रजी टॉफी चल रहा है काम शुरू हो जाएगा तो हम लोग जल्दी ही जो है आई पेल टोर्नमेंट और इंटरनाशनल मैचेस इंडिया के मैचेस भी हम लोग कराएंगे न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बेल आइकन को दबाएं